नमस्कार, चौथे चरण की वोटिंग के बाद अब पिचर बहुत हद तक क्लियर हो चुकी है आपको बता दे कि चौथे चरण को मिलाकर 380 सीटों पर वोटिंग हो गई है और अब जो 272 सीटे लेकर के आएगा उसकी सरकार बनेगी तो आज सीधे योगेंद रियादत जी से जानेंगे कि बीजेपी किस हालत में है बीजेपी की ऐसी हालत क्यूं हो गई पहले दूसरे तीसरे चरण में बेडा गरक करने के बाद चौथे चरण बड़ा जो नायक चरण रहा उसमें भी बीजेपी का बेड़ा गरक होता हुआ क्यों दिखाई दे रहा है इन सब सवालों पर बात करेंगे क्योंकि योगेंद रियादित जी को मैं इलेक्शन का डॉक्टर समझती हूँ जो चुनाव की नफस को टटोल करके ही कोई बात करते हैं इनसे बहतर कोई और नहीं कर सकता सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है शुक्रिया आपका कहना है कि इस बार उत्तर प्रिदेश की तरह बिहार में भी भूचा लाने वाला है तो बीजेपी कितने में सिमटने वाली है क्या लग रहा है आपको इस चौथी चरण प्रग्या जी हमारी बात होती रही है और आपको याद होगा शुरू में चुनाव शुरू होने से महीना भर पहले मैं कहा करता था कि देखिए बीजेपी को 272 से पहले रोकना संभव है मैं संभव है कहता था लेकिन मनी मन सोचता था कि रोक पाएंगे के नहीं फिर उसके बाद जब चुनाव नजदीक आया और इतना कुछ इनका जो बैंट बाजा बजरा था चार्सो पार और ये सब ये थोड़ा सा ठंडा पढ़ने लगा तो मैंने कहा कि बीजेपी ये ऐसा लगता है कि ये चुनाव तो करवट ले रहा है और अब मैं विश्वास से कह सकता हूं कि ये चुनाव करवट ले चुका है ये पिहार से घुमने के बाद जैसा आपने बताया उसके बाद मैंने लिखा पहले पहले तो क्या हुआ था कि जब लग रहा था कि भी ये तो चार लेकिन जब चल रहा था तब मुझे लग रहा था कि यार हो ना हो ये लोग 300 से उपर पाने का इंतजाम कर चुके हैं ऐसा शुनु में लगता था फिर मैं ऐसी स्थिति में जो करता हूँ वो यही कि गाड़ी उठाता हूँ और घूमता हूँ डॉक्टर वाली आपने बात कही तो मैं गया घूमा उत्तर प्रदेश में तीन बार मैं ट्रेवल किया हूँ काफी एक्सेंसिवली एक बार गाजियाबाद से साहरन पूर दूसरी बार लखनव से बनारस तीसरी बार आजमगर से लखनव यह सब करके फिर मेरे को लगा कि यारी तो मामदा बहुत ही अलग है तो वो नहीं है तस्वीर जो कि यह दिखा रहे हैं और इस बार अब बिहार और घूमने के बाद अब तो बिलकुल निश्चित है इस बीच में करनाटका भी गया, 36 गड़ गया और तेलंगाना गया तो अब सब चीजों को अगर समेट के एक साथ कहें तो यह बात निश्च रूप से कही जा सकती है कि आज की तारीख में बीजेपी 272 से नीचे है और अब मेरे मन में तो संदेह यह है, आज की मेरी जो कैलकुलेशन है, उसके हिसाब से तो बीजेपी ही नहीं, पूरा NDA यानि की बीजेपी और उसके सही होगी, यह कुल मिला, यह सब मिला के 272 से न इसलिए यह चुनाब बहुत बड़ी पर्टी खा चुका है, अब आज का जहां मत्तान हो रहा है, आज के मत्तान में बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, सही बात तो यह कि मत्तान में सबसे महत्विपोर वह उलाके हैं जहाँ NDA और इंडिया की मुक् nessa लड़ाई नहीं हैं, आज के मत्दान में तेलंगदाना है, तेलंगदाना और आंदरप्रदेश दोनों है, उरीसा में शुरू हो गया है, तो ये जो नॉन इलाइंड है ना, मतलब इसमें BRS, इसमें BJD, इसमें YSRCP, इसमें MIM, ये सब पार्टियां जो हैं, इनका कुछ रोल है और इसमें संख्या और महराष्ट के जिन इलाकों में हो रहा है, ये दोनों इलाके BJP के लिए, NDA के लिए अपेक्षाक्रित मजबूत इलाके रहे हैं, जिन में से कुछ सीटों का नुकसान होगा, बहुत बड़ा नुकसान इस फेज के अंदर दिखाई नहीं देता है, अगर नुकसान है BJP को ज्यादा तो बिहार में हैं, मध्य प्रदेश में हैं और बंगाल में हैं, इन तीन में ज्यादा नुकसान है, उत्तर प्रदेश और महराष्ट में अप एक शाक्रित कम नुकसान है BJP को, तो अब तक मैंने कहा था कि पहले तीन फेज में मोटे तोर पे कहूं तो BJP को 40-45 सी का नुकसान और जो चुका है, आज के रफिस में, मैं आपको रोकूंगी, आपने बोला, NDA 272 पाना बहुत मुश्किल हो रहा है, बहुमत का अकड़ा, NDA के लिए चुपाना बहुत मुश्किल हो रहा है, तो यह आपने के साधार पर कहा है, यह तो बहुत बहुत बग़ी आपने कही है, चली, ऐसा करते हैं, गिन लेते हैं, अब आपके पास कोई कागज बागज है, तो आप सामने रख लीजिए, हम गिनते जाते हैं, 2019 के चुनाव में, NDA को आई थी 353, जिन में से 303 BJP की थी, 50 उनके सैयोगियों की थी, 353 का अकड़ा, अब एक एक राजिया का देखते जाईए, और उसे घटाते जाईए, करनाटका, इनके पास हैं 28 में से 27 सीट, आज की तारीख में, इनको कम से कम 10 सीट का नुकसान है, जब मैं बात बोल रहा हूँ, मुझे पता है कि, शो के बाद एकदम मुझे करनाटका से फोन आएगा, कहते हैं, कमाल है, आपने 10 सीट का नुकसान है, फिर आजाईए, आप महराष्ट, महराष्ट में NDA को 48 में से 42 सीट थी, 40 जमा एक 42 सीट इनके पास थी, उसमें कोई मुझे महराष्ट का समझदार राजनेतिक विशलेशक नहीं मिलता, जो इन्हें आज की तारीख में 22 से ज़्यादा देने को तयार ह अब आप इसाब रखिएगा, 10 जमा 20, 30 हो गए, उसमें ये भी हम याद रखें कि ये जो 20 सीट का नुकसान है, इसमें ज्यादा नुकसान BJP के सहयोगियों का होगा, और कम नुकसान BJP का अपना 7-8 सीट का होगा, सहयोगियों का 10-12 सीट का होगा, अब आईए मेरे साथ रा गुजरात को भी जोड़नी जीए, गुजरात में BJP को वोट का नुकसान होगा, ये फिर मैं गारंटी से कह रहा हूँ, लेकिन उनके पास मारजिन इतना ज्यादा है कि वोट गिरने के बाद भी बहुत ज्यादा सीटें ही तूटेंगी, इसकी अपेक्षा में नहीं करनी च इसमें बारी नुकसान है इन तमाम सीटों, तो कम से कम करते हुए दस पकड़ दीजिए, तो अब हम आ गए, चालीस पे, दस, बीस, तीस, और हाँ, चालीस पे आगए, अब आप मेरा अपना प्रदेश हरियाना, दिली, पंजाब, चंदीकड़, और हिमाचर प्रदेश, करने वाले कहेंगे, यहाँ 15 सीट का नुकसान हो जाएगा, दिली में सातों सीट साफ हो जाएंगी, आज की तारीक में नियुन्तम कहता हूं, अरियाना मी लोग कह रहे हैं कि 6-7 सीट का बीजेपी का नुकसान हो रहा है, मैं नियुन्तम चार पकड़ रहा हूं, चार से ज्यादा नुकसान हो नहीं सकता बीजेपी का वहां पर ही है तो दस इसमें मिला लिया पहुंच गए पचास पचास अब आईए मध्यप्रदेश शत्यसगर मध्यप्रदेश में बहुत ज्यादा नुकसान बीजेपी को नहीं है क्योंकि कॉंग्रेस उतने दम से यह चुनाव नहीं लड़ पाई है जितना उसे लड़ना चाहिए था तो मध्यप्रदेश में आप समझेए बीजेपी को नुकसान होगा एक सीमित किसम का नुकसान होगा और उसे हम बीजेपी के नुकसान को समझेए वहां पर मध्यप्रदेश में बीजेपी और उसके सहयोगियों को य तो मद्यप्रदेश की बात में तुमारा करता हूं, मद्यप्रदेश में बीजेपी को फिर वोट का नुकसान हो सकता है, लेकिन वहां विपक्ष उतना जबर्दस चुनाव नहीं लड़ पाया है, कई चीजों में रहा है, तो वहां नुकसान सीमित हो सकता है, मैं समझता हूं क्यों की 57 सीट नुकसान होका मद्यप्रदेश में, बीजेपी के पास 29 में से 28 है, 57 सीट का नुकसान मद्यप्रदेश में, 2 1 सीट का नुकसान 36 गड़ में, लेकिन आपको कमी अगर रह गए तो इसमें चलिए जालिक जोड़ देते हैं, जहां हेमंद सोरेन की गरिफ्तारी क कि वज़े से एक गुस्सा है वहां पब्लिक के बीच में तो तीनों में मिलाके मैं दस का नुकसान मानता हूं जैसे मैंने का कि बीचेपी के पास 79 चोशट और पाँच 79 एंडिये के पास आज की तारीक में मैं जाता हूं कि जो कई पत्रकार है अलग अलग मानता है कोई कहते हैं तीस भी नहीं आएगा कोई कहते हैं नहीं 15 से ज्यादा सीट नहीं जा सकती है मेरा अपना अनुमान है कि बीचेपी को यह यहां कम से कम 15 सीट का नुकसान होगा, यानि कि आज जो 64 पे है यहां पर इसमें उत्राखन की भी एक आजी सीट डोड़ दीजें, क्योंकि देरा तुम में एक सभाव ना हो सकती है, यहां मिला के 15 सीट का नुकसान मैं बोल रहा हूँ, इसमें सब को विश्वास नहीं होगा, लेकिन मैं भी अपना गणित करता हूँ, देखता हूँ इन चीजों में, 15 सीट का नुकसान उत्तर प्रदेश में, और अब रह गया, अब यह आगए पिचतर, अब इसमें जोड दीजिए आप बिहार, जहां मैं घूम के आया हूँ, जिसके बारे में मैंने आज ही को दिया था, इस बार नहीं देगे, मैं कहता हूँ, एक पिहाई नहीं आप एक बटा पांच माननी जिए, जिन पांच लोगों ने पिछली बार एंडिया को वोट दिया था, उन में से एक खिसक रहा है, जबकि राजद और सब और कॉंग्रेस का कोई वोटर नहीं खिसक र आएंगी, और महागटबंदन की अठारा, और अगर एक तिहाई सच मुझ खिसक गया तब तो पांच सीट नहीं आएंगी इनकी, एंडिया की, लेकिन फिर जैसे मैंने कहा नियून तब, बाइस के हिसाब से भी सतरा का नुकसान हो जाएगा, लेकिन मैं उसे पंदरा मान के सकता हूँ, पंदरा और जोड़ दीजी, हो गए नबे, अब छोट छोटी जगए जहां की चर्चा हमने नहीं की, पश्रिम बंगाल, एक स्टेज पे मुझे लग रहा था कि पश्रिम बंगाल में इन्हें बीजे पी को दस सीट का नुकसान हो सकता है, लेकिन बाद में लग का नुकसान और हिल स्टेट्स में दो सीट का नुकसान, और इसमें जोड़ लीजिए यूटी जो बच गए, चोचोटी यूटी, दादरानागर अवे लिया, लक्षद वी, अन्दमान निको बार इत्या दिया दिया सारी सीटें बची, इन सब में मिला के 10 सीट का नुकसान और हिसा में दो सीट तक का फायदा बीजेपी को हो सकता है, कुछ कहते है नहीं होगा, अलग लगतर है के रिपोर्ट है, मेरी आखो देखी नहीं है तो मैं मान सकता हूँ कि चलिए दो सीट का नहीं नफा हो सकता है, तेलंगाना में दो सीट तक का पायदा बीजेपी को हो स वेख़ गमे नहीं 5 सीठ को उन्हें फायदा है यहांपे अंध्रा में इक अलग कहानि है विण्खणिन चोपि टीडीप अनकी पार्टनर बन गई ए और टीडीप को सीठोगे आएगा तो आप कम से कम 10 सीठ टीडीप को दीचीए। वहाँ बच्चीस में तो ये 15 सीट का इन्हें फाइदा हो सकता है तो सौ में से 15 घटा दीजिए अब आगे पिच्यासी सीट का नुकसान एंडिये को है अब फटा फट गनित कर लीजिए आप 353 में से पिच्यासी घटा दीजिए इतना अकड़ा आगया 268 यानि की मैचॉरिटी मार्क से चार सीट कम लेकिन फिर मैं कोई एक्जिट पोल नहीं है एक्जिट पोल भी इतना एक्यूरिसी से नहीं बता सकता तो जो 268 है 268 का 278 बन सकता है उसका 288 मन सकता है बहुत ब्रॉड सी चीजिए जैसे हम माथे पे हाथ रखके कहते हैं नहीं 102 बुखार लग रहा है अब वो 101.5 भी हो सकता है आपकी बाद सुनकर भाजपा को पूरे NDA को बुखार चड़ जाएगा पुछो लग रहा है इस वक्ट इस तरीके से आपने राजदर राजज़ एक्दम क्लियर कर दी तस्वीर उन्हें मेरे कहने की कोई आवशक्ता नहीं है मुझे पूरा विश्वास है कि मोदी जी और अमिच्छा की टेबल पे यांकड़े पहे हैं वो हम आपसे लेखिए उनके बारे में उनसे जो भी मेरा वैचारिक मद्भेद हो ये लोग बेवकूफ नहीं है ये लोग जानते हैं कि जमीन पे क्या हो रहा है एक्जिट पोल दिन रात इनकी टेबल पे आ रहे है मोदी जी को पता है और इसी दे थोबा बुझे-बुझे से रहते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि क्या हो रहा है आप और मैं जितना जानते हैं उससे कहीं ज़्यादा मोदी जानते है हाँ एक औसत भाजपा का कारे करता नहीं जानता और एक औसत वोटर नहीं जानता जिसको अभी भी इसी मुगालते में रखा है 400 पार आएगा तो मोदी ही इतने लोग मुझे उत्रप्रदेश बिहार में मिले जो कहते थे कि ना बिलकुल वोट नहीं देंगे लेकिन भाई साब आएगा तो मोदी यह जो धारना बनी हुई है तो आम व्यक्ति को नहीं पता बड़े यह लोगों को सब को पता है अब तो बीजेपी के स्टेट लेबल लीडर्स को भी यह बात पता लग गए यह जमीन पे जाएंगे यह लोगों को बेखूफ थोड़े यह 20-20 साल से राज्निती कर रहे हैं 30-30 साल से कर रहे हैं जमीन पे जाते हैं सब पता लग जाता है जो वोटर बीजेपी से मूव कर रहा है यह कौन वोटर है और क्यों मूव कर रहा है दो चीजें हैं जो पूरे देश भर में, तीन चीजें हो रही हैं पूरे देश भर में, देखे, जो मोदी जी का उनुमाद था, 2014 में एक आशा का अतिरेग था, 2019 में एक उनुमाद था, देश, सर्जिकल स्ट्राइक, बाला कोट, वो सब, वो उनुमाद गया है उतर, और बिल सवाल, जन्ता की अपने जीवन से जुड़े वे, भाई महंगाई है, भाई ये बेरोजगारी है, ये GST ने क्या कर दिया, धंदा चौपट है मेरा, लोगों को अपनी कंडिशन दिखाई देने लगी है, दूसरा सवाल, ये जो जितना लोग प्रधान मंत्री या योगी जी जैसे मुख्यमंत्री से नाराज नहीं है, उससे ज़्यादा नाराज है सांसदों से, सांसदों से भयंकर नाराज गी है लोगों की ऐसी ऐसे शब्द इस्तेमाल करते हैं, जो मैं इस शो के उपर बता नहीं सकता, और तीसरी बात है, जो मैंने देश भर में देखी, वो ये क अब लोग कहते हैं, नहीं आरे, तो सत्ता में जादती कर रहा है, कुछ-कुछ लोग तानाशाही शब्द का भी इस्तेमाल करते हैं, साधारन व्यक्ति अहंकार और जादती, ये सब महसूस करता है, और नहीं ये तो ठीक नहीं है, ये तीन सामानने चीज़े हैं, जो सत्तर है महराष्ट हुमें इनकी पार्टियां तोड़ने और सरकार गिराने के बारे में गुस्सा है राजस्थान में जो अशो कैलोट की स्कीम बंध होने के बाद निराशा है अल्वर्ट हो का क्वा का मैं ठोड़ा और समझा चारीति विस्तार से कि राजस्थान को लेकर क्या अनुमान है? लिए राजस्थान में पिछली दो बार से बीजेपी को पच्छिस में से पच्छिस सीथा है पिछली बार 24 उनकी थी और एक उनके सहयोगी की थी इस बार दो तीन चीज होई है राजस्थान में जो अलग है पहला तो ये कि मुख्यमंत्री निया ब पूरी मीटिंग हो रहे थी नाम निकला और फिर लोगों ने का रहे भई कौन है कहा है अच्छा चाओ तो जरा सामने आओ तो तो उन्हें लोग कहते हैं भजनलाल जी को परची वाला मुख्यमंत्री कहते है एक तो ये दूसरा जैसे मैंने बताया अश्व कहनूत कि कई स्क लेकिन खी थी और एक आम जनता में अब ये है कि आड़ी स्कीम तो बंद हो रही है ये तो गलत बात हो रही है जो इनकी हेल्ट की स्कीम थी चरण जीवी योगना कापी अची स्कीम थी उसके बंद होने पे तीसरा ये जो बेल्ट है चुरू जुनु सीकर वाली ये जो चुरू जुनु सीकर फिर इधर राजस्थान में तो अहंकार की पराकाष्ट है मतलब मान के चले थे कि अगर हम खंबा भी खड़ा कर देंगे चुनाब जीच जाएगा क्या फरक पड़ता है किसी को भी दे दो और अब लोगों को लग रहा है ये कैसे करती है आपने तो य जैसे मैंने कहा एक तो पूरी बेल्ट है नौदस सीट की बेल्ट है शुरू होती है गंगानगर से गंगानगर चुरू जुनजुनु सीकर फिर इधर राजस्था ये जैपर ग्रामीर उधर अलवर दौसा फिर इधर टॉंग सवाई माधोपू ये पूरी एक बेल्ट है उ तीसरा बाड में जहां एक त्रिकोणी ये संगर इन समाम चीजों को लेते हुए राजस्थान में इस वक्त समझदार लोग तो बता रहे हैं कि 10-12 सीट कॉंग्रेस की आएंगी यहां तो पहले जो हुआ करता था कि हर बार कॉंग्रेस विधान समा में जैसी भी परफॉर्म लोग सभा आते अटे अचानक बीजे पी का वोट बढ़ जाता था और कांग्रेस का गिर जाता था बोसक जो ऐसा कट़ा इस बार नहीं हो ऐर कॉंग्रेस दो समझदारी है तो कंग्रेस तो समझदारी है की एक तो ऑंगulture से टिकेट विधान सभा की तुलना में लोग सभाम भी एक समझाता कर लिया है तो यह सब करते वे राजस्थान में कहने बाले तो 12 सीट के करी 10-12 सीट बताते हैं लेकिन जैसे मैंने कहा मैंने तो उसको conservative करके और फिर गुजरात भी उसमें जोड़ लिया 2-3 सीट और करके कहा कि कम से कम 10 माने जाए सर उत्तर प्रदेश को अगर विस्तार से सबजने की कोशिश करें तो आपने कहा कि उत्तर प्रदेश में भाजपा को कम नुकसान हो रहा है जी अपेक्षाकृत कम जो बिहार में जो मैंने देखा उससे कम क्योंकि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में तो चीज़ हैं जो कि भाजबा के पक्ष में चाले हैं. एक तो ये कि जो राशन की बात है वो तो पुरे देश भर में लोग कहते हैं. मोधी सरकार को राशन का क्रेडिट पुरे देश भर में मिलता है. चाहे आप उसके क्रिटिक हों कुछ भी हों जो लोग मोधी को वोट नह देवाने में बना था, लागो हुआ था, शुरुवात हो चुकी थी. लोगों के मन में ये छवी ही है कि मोधी जी लेकर आए इस चीज़ को उनको क्रेडिट मिलता है. उत्तर प्रदेश में जो लॉइंड ओर को लेके उत्तर प्रदेश की सरकार को क्रेडिट मिलता है. तो ये छवी बहुत गहरी बन चुकी है इसके बारे में. लेकिन तो इन दो चीज़ों का एडवांटेज रहता है. इसलिए उत्तर प्रदेश में इतनी बुरी स्थिती BJP की नहीं है, जितनी की हो सकती थी. जैसी बिहार में इस वक्त बनती जा रही है, वैसी स्थिती अभी तक गई थी. इस बार इस चौटे चरण में. जी ना सिरफ 2019 में गई थी, बलके हमने तो विदानसभा चुनाव के परिणामों के हिसाब से भी मुल्यांतन किया, कि मान लीजे 2022 के विदानसभा चुनाव के परिणामों को जोड़ दिया जानी. तब भी ये 13 की 13 BJP के हाथ तो ये ये वाला जो जा रहा है चौथा दौर ये विपक्ष के लिए तेड़ी किया है. इसलिए मैंने कन्नौच को लेकर क्या कहेंगे सर कन्नौच में अखलेश यादव के पती दिपल यादव? जब इतना बड़ा निता आ जाता है तब तो जाहिर है सब कुछ मौमला पलट ही जा पूरे उत्तर प्रदेश की हवा को कुछ बड़ा क्योंकि एक जब उन जैसा व्यक्ति अपनी प्रतिष्ठा को इस पे दाओं पे लगाता है तो पब्लिक में दो मैसेज जाते हैं एक तो ये है कि हाँ नेता तो है देखो लड़ सकता है आया है और दूसरा ये कि भाया इसक मतलब है हवा तो इनके पक्ष में ऐसे तो नहीं आया होगी तो इससे जरूर वहां पे फायदा होगा आसपड़ोस की सीटों में भी फायदा होगा कुछ स्थिती बेहतर हुई आज वाली सीटों में लेकिन जैसा मैंने कहा चौथा दौर वो दौर नहीं है जहां विपक्ष बहुत बड़े गेंस हम उम्मीद कर सकता है अब तक मैंने अनुमान लगाया था कि पहले तीन दौर में NDA को 40 सीट के करीब का नुकसान हो चुका है पहले दो दौर में 20 सीट का नुकसान हुआ खाली तीसरे दौर में 20 और सीट का नुकसान हो गया लेकिन जो चौथा दौर जहां हो रहा है वहाँ BJP को नुकसान है मद्यप्रदेश के जिस एलागे में वोटेंग हो रही है वहाँ BJP को नुकसान है अतरप्रदेश में लिफ्सान है अगर यहाँ पे इस 13 में से मैं समझता हूँ अगर कोई तीन-चार सीट विपक्ष छीन लेता है तो विपक्ष के लिए उपलग्दी माना जाना चाहिए, क्योंकि ये दौर BJP का दौर है. एक तो लोग सुन सुन के हो गए हैं तंग. ऐसा नहीं है कि लोग राम मंदिर के खिलाफ है. जब भी आप बात कीजिए, लोग कहते हैं हादी अच्छा काम किया, बढ़िया किया, हो गया. लेकिन इसके नाम पे आप वोट मांग रहे हों. ये पब्लिक को कुबूल नहीं होता भड़काएं, मैं भड़क जाता हूँ. दूसरी बार भड़काएं, तो मुझे लगता है, कुछ तो हुआ है, चलिए हो गया. तीसरी बार जब वही खेल, कोई मेरे साथ खेलता है. तो मैं कहता हूँ, जड़ा सोच, ये क्या हो रहा है? तो जनता में अब ये हिंदू-मसल् कि साथ ये तो रोज-रोज का दंदा बना लिया इन लोगोंने, हर बार ये कर रहे हैं. तो ऐसा नहीं है कि खतम हो गया है. जब हम घूम रहे थे, खूब लोग मिले जो कि फिर वही गिनाते हैं. वैसे मोझी जी के पक्ष में जो बात गिनाते हैं, मुसल्मान की चूड़ी करने वाला मुहावरा नहीं है. लोग जो मोझी जी के पक्ष में बातें गेनाते हैं, वो है अंतर राष्ट्री अस्तर पे इन्होंने देश की चवी को बहुत सुधार दिया. मैं को परसों कोई कली कोई बोल रहा था. कि साब विदेशों में देश की चवी बहुत सुधार कि मैंने का आप गए क्या? वो रुखवादी पापा ने. जी वो रुखवादी पापा. तो मैंने उनको पलट के पूछा कि आप गए क्या? अरे भाई साब, आप टीवी नहीं देखते हैं. टीवी में पता लग गया कि मैं कर दिया उन्होंने. तो एक ये बात लोग कहते है दूसरा 370 कहते हैं. अब इनको पता ने 370 क्या है, कहा हुआ और इसका जम्मू के हिंदू पर क्या आसर 370 का पड़ा है? तो हमारे देश में जाते हैं लोग उनको पता नहीं है. तो वो है कि भाई 370 किया. और तीसरा है राशन, राशन दिलवाय साब. मंदिर उसमें भी ज खिलाफ नहीं है. और लोग मंदिर के लिए मोदी जी को श्रे भी दे देते हैं. लेकिन चुनाव का फैसला केवल मंदिर के नाम पे हो, ये लोग तयार नहीं है. तो सर, अगर NDA पूरी बहुमत से दूर है, बहुमत का आकड़ा नहीं चूपा रहे है, BJP को तो छोड़ दी कि जूला उठाकर जागा पुड़े है. एक दो और फेस निकल जाने दीजिए, तब इस पे भी चर्चा करेंगे. अभी तो, और क्योंकि बहुत कुछ खेर है इसमें, 250 से अगर नीचे मोदी जी पहुंचते हैं, और हमने अभी जो हिसाब किया उसमें तो 233 के करीब काकरा अगर मोदी जी 250 से नीचे जाते हैं, तो क्या बीजेपी मोदी जी को कबूल करेगी? बाद में प्रदानती बनना वगरा तो बाद की बात है. जी. देखे, मोदी जी ने, मोदी और शाह ने बीजेपी के भीतर जो तानाशाही है. देश के अंदर तानाशाही तो बड़ी ब बाद में पार्टी में बोल नहीं सकते हैं, मतलब मिनिस्टर क्या ड्रेस पहन के जाएगा, मिनिस्टर को फोन आता है गाड़ी में बैठे हुए, ती-शिट पहन के जा रहे हैं, ड्रेस बदलो. ये स्थिती है, इनके मंत्रियों, कैबिनेट मिनिस्टर की बात कर रहा हूं म तो ये जो तानाशाही के खिलाफ, बीजेपी के भीतर जो तानाशाही है, उसको लेके जो असंतोश है, उस पर भी ढकन खुलेगा, अगर 250 से नीचे आते हैं, अब तक तो ये था कि या वोट लाते हैं, देखो चुप करो, सब चीजों पर टेप लगाया है, वता वोट फिर तो तमाम स्वार उबरेंगे, RSS जो की दबी, चुपी, चुपचाप से बैठी हुई है, RSS की विचारधारा मोदी इंप्लिमेंट कर रहे हैं, लेकिन RSS के सर के उपर चड़ें, तो RSS वाले विचारे परेशान हैं, उनका भी मुझ खुलेगा, और मेरी उमीद है कि द मोदी जी की प्रधानमंत्री की दावेदारी एक दम बिखरने लगती है, और उसके बात क्या होगा, वो खोल जाता है, राहूल गांधी एक बात बहुत confidently कह रहे हैं, राहूल गांधी की बात मैंने इसलिए कहीं, क्योंकि इसके पहरे राहूल गांधी ने कोरोना का जिक्र क किया, वो भी बिर्कुल सही निकला, बात कि पहीं, जियास्टि की बात कहीं, तमाम राहूल गांधी की उठाए हुए मुदे काफी तहीं जाता हुई हुआ, सब ने देखा, मुझे जी के दो गहरे दोस्तों की बात भी रहूल गांधी ने कई तहीं, ति वो भी सही साइव हुई आप राहूल गांधी इक बात कह रहे हैं कि आप लिख कर ले लो नरेंद्र मोधी प्रधान मंतरी नहीं बनने वाले इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं आप उन्हें ज़्यादा पता होगा मुझसे मत दिली के अंदर जो कुछ हो रहा है देखे दिली बात के बόσसके हैं मेरे को दसगुना ज़्यादा है चाहिए अमित शा को प्रधान मंतरी बनने नहीं वाले हैं ये बात ये नेरेटर वागर आप आदमी के दिमाग में जाता है कि हम जो जा रहे हैं वो मोधी जी को नहीं जाएगा तो भाजपा को दालने का ना क्या मतलब जब मोधी जी प्रधानमंतरी नहीं बन रहे हैं तो इसका बड़ा प्रभाव पढ़ेगा आप इसके प्रभा How को किस तरही के Mac गते असर हो गा उन बातों को पकड़ा है, जो जमीन पे चल रही है, मैंने आपके पिसे शो में भी कहा था, कि उत्तर प्रदेश में काफी लोग कहते हैं, कि देखे जैसे रमन सिंग का पता कटा, शिवराज सिंग चौहान का पता कटा, वसंदरा राजे सिंदिया का पता कटा, वैसे योगी अगर मोदी आ गए, तो योगी जी का पता कटेगा, और अगर आप देखें, खर आप उत्तर प्रदेश में और मुझ से बेहतर जानती है, उस तरह से योगी इसको जीवन मरन की लड़ाई समझ के ये चुनाव लड़ नहीं है, ऐसी मेरी खबर है, आपको बेहतर खबर होग और काफी लोग मिलते थे जो कहते थे कि भाई योगी तो योगी तो अच्छे हैं, लेकिन उनका चुनाव थोड़ी है, ये तो दूसरा चुनाव है, तो अर्विन केजरिवाल ने कहीं ऐसे मुद्दों को पकड़ाया जो जमीन के हैं, और जिससे बीजेपी के वोटर्स में जो अफरा तफरी मचने का, जिस तरह का काम बीजेपी ने किया था, चार सो पार करके सब को एकदम स्तब्द कर दीजिए आप, तो उसकी काउंटर मूव है, कि इनमें अफरा तफरी फैल जाए, और असली बात यही है, कि अगर अगले तीन चरन, आज वाला तो हो गया अब चार चरन की बात है, लेकिन आने वाले तीन चरन जो अब हैं, इन तीन चरनों में अगर यह बात फैल जाती है, कि भाई, मोदी जी तो शायद ना है, यह जो था ना, कि आएगा तो मोदी, अगर यह चीज चूट गई लोगों के मन से, तो फिर तो आप देखिए, यह भी सं कहता था, लेकिन आएगा तो मोदी जी, कुछ भी कर लो, तो यह जो तिलिस्म बनाया गया, यह जादूगर होता है, जादूगर हमें स्टेज पे जादू दिखा रहा है, हम मुह में उंगली डाले वे देख रहे हैं, पिर अचानक हमें दिख गया कि उसने तो अपनी बदल सकता है, आने वाले तीन चर्णों में, जो जितना हमने हिसाब अब तक लगाया, उससे भी बुरी स्थिती बीजेपी की बन सकती है, लेकिन साथ में हम भी देखें कि मोदी जी, कोई न कोई काड तो खेलेंगे, यह ही चुपचाप से अपने सामराज्य को टेखेंगर अब अचानक से P.O.K. याद आ गया हम अचाजी को, बहुत समय बाद याद आया, कि भई P.O.K. हमारा है, हम लेकर रहेंगे, तिस साल सरकार चलाने के बाद तो नहीं याद आया, लेकिन अब चौथा चरण हो गया है, तिन सो असी सीटे पूरी हो गई, तो अब याद आया मोदी और शाह के बारे में इतना तो कहना होगा, वो आखरी ओवर तक बैटिंग तो करेंगे, और जिस तरह के उनको जो कुछ शॉट आते हैं, क्रॉस बैटिट शॉट आते हैं, रिवर्स स्वीप लगाना आता है, जो कुछ है, हर तरह की लपे बाजी तो अब को क्या लग पूरी बीजेपी में देख पा रहे हैं, इनके नेताओं में देख पा रहे हैं, आपको लगता है सर की नहीं मैं ये तो नहीं कहूंगा कि गंभीरता से नहीं लड़ा दे कि बीजेपी को मैं इसका श्रे हमेशा देता रहा हूं कि बीजेपी छोटे से बड़े चुनाव को गंभीरता से लड़ती है चाहे वो चंदिगड के मेर का चुनाव को चाहे वो सूरत इंदौर का चुनाव वो जो भी हो, यह अपना जो कुछ, साम, नाम, दंड, भेद, सब कुछ का इस्तेमाल हर चुनाव में करते हैं, BJP ने हर बार किया, इस बार भी कर रही है, तो इतनी बुरी नौबत कैसे आ गई है, क्योंकि सारी दुनिया BJP के कंट्रोल में नहीं है, यह जो अहंकार हो जाता है सत्ता में बैठे-बैठे, कि भाई हम तो भगवान हैं, हम सब कुछ कर सकते हैं, एक दिन आता है जब को आपको लगता है कि यह तो देश मुझ से बड़ा है, पब्लिक है, जो सब जानती है, अंतत्य देखे, मुझे नहीं लगता कि BJP अपनी गलती, जो हम मानते हैं न कि रणनीती में गलती की वजह से BJP शायद हारी होगी, ऐसा जरूरी नहीं है, चुनाव केवल रणनीती से नहीं जीते हारे जाते हैं, अंतत्य एक जनमत का वो होत है, जैसे मैंने का देखे, लोक तंत्र में, और मैं एक और बात किया दूँ यहा, मुझे नहीं लगता कि यह उपोजिशन के कोई शांदार खेल की वजह से BJP हार रही है, मैं तो, मैं बार बार निराश हुआ हूँ, उपोजिशन में कई चीज़ें की हैं जो नहीं की हैं, तो यह नहीं कि उपोजिशन के बहुत शांदार चुनाव रहा है, अगर उपोजिशन काइदे से शांदार चुनाव लड़ता तो सच कोंप्रग्या जी, इनके सौ सीट नहीं आती बीजेपी को, अगर आज बीजेपी के हम दोस्तों सभा दोस्तों की गिंती कर रहे हैं वो सबसे बड़ी टकर के तौर पर देखा जा रहा है, मैं ऑन ग्राउंड आप से पूछना चाहती हूँ, क्योंकि 2004 से लगतार जीतते आ रहे हैं, और उनके पिता भी 6 साल सांसद रहे हैं, तो आपको क्या लग रहा है कि 2004 से जो जीत रहा है, 2024 आ गया है, अब क्या मादवी लता में वो माजिकल पावर है कि अब वैसी की सकता जा रही है, देखिए मैजिक वैजिक कुछ नहीं है, मामला सीधे सीधे हिंदु मुस्तिम ध्रुवी करब का है, अधराबाद में वैसी कोई बहुत अच्छी राजनेती नहीं करते हैं, उनके भाई पे मतलब जिस तरह का एक आतंक हो सकता है कुछ राकों में, उस तरह का आतंक किल का रहा है, तो ऐसा नहीं कि ओवेसी कोई बहुत बढ़िया राजनेती करते हैं, और उनके मुकाबले में बीजे पी की जो नेता आई है, मादवी देखिए, वो उसी के मुकाबले में एक तरफ म तो बापरें दोनों को इम्में से एक चुनना पढ़ रहा है तो मेरे को तो सब्मुच है लोगों के पती सानुगूती पैदा होती है कि कब ये प्रदेश इस तरह की राजनीती से मुप्त हो पाएगा लेकिन जो वैसी भाईयों का जिस तरह का वहां दबदबा और दबंगई है वो तो कोई शुम चीज नहीं है किसी भी जग इलाके के लिए तो क्या है फाइट है या फिर एकड़ एज़ी है निकली हुए सीट है क्या है उस पर क्या देखते है अब इतना एक एक सीट के बारे में बताना कठिन होता है लेकिन ओवेसी ने क्या कर रखा है एक खास आती है जिसमें वो लगबग सारी वोट उनको मिलते है अचा सगला सब्सक्राइब कर देखने का एक अलग तरीका है क्योंकि आप पत्रकार है आप जमीन पे रहते हैं आप सीट दर सीट देखते हैं मैं जिस सेफलोजिकल ट्रेइनिंग से आया हूं मैं कई बार सीट देखत वोट में गिरावट तीन प्रतीशत पांच प्रतीशत छे प्रतीशत फिर उसको मैं अप्लाई करता हूं तो जैसे मैंने कहा इस तेरह में से जाहर है अकलेश जी के चुनाव लड़ने की वजह से उस इलाके में उन्हें फाइदा होगा लेकिन इन तेरह में से अगर प्रता प्रतीशत इंद मस्के अगेश और यहां वहां सिर्फ इन सयधा नहीं वह चुने को छ rect प्रत प्रता इस में अलनागेश, तो जब कि इन कि वहाँ शल्टेश 2019 मीट ड़े नियुत अगें पूरे उत्तरप्रदेश के टो यह जैंप जीजिघ इसधी तो यहां टो यह लेता है इस 13 में से तो opposition के लिए उपलगती है बहुत बड़ा जटका है और ये मुझे नमुम्किन नहीं लगता इतना हो सकता है तो ये downfall जो पहले दौर से शुरू हुआ ये चौते चरण में कुछ आप होने का मतलब आपको लग रहा है ये आने में समय में ये दिखाई देने माला है ये अब कैसे हुआ थेरा में से 14 सीट अगर बीजेपी लेती तब तो आप होती है बाकि तो down नी down सवाल है डाउन होने की गती क्या है ये जो फेज है हम मान लेते हैं पहले के बाद दूसरा तीसरा लेकिन वास्ताव में तो संयोग है संयोग क्यादार के पहले पेले पेज में ये दूसरे में किसी को डाल दिया तो ऐसा तो नहीं कि कोई लय है जो कि आगे बढ़ेगी अगटेगी चौथा पेज जब आएगा तो सफा की मजबूत इलाके शुरू हो जाएंगी वह सफा की परफॉरमस अच्छी होनी शुरू ह जाएगी तो इस संयोग को देखते वे मोटे तोर पे मैं समझता हूँ कि जो उत्तर प्रदेश के पहले दो चरणों में नुकसान और भी हो चुका है बावजूद इसके की जैन चौधरी का इराका शुरू में आया था उस सब के बावजूद बीजेपी को नुकसान हुआ ह वो नुकसान इस बार नुकसान की गती हो सकता है कम रहे इस फेज में लेकिन अगले फेज से फिर वो गती पकड़ देगी मेरे विचार से आखरी तीन जो फेजूद इस चौथे चरण में गती कुछ कम होगी और पाचवे से फिर गती पकड़ देगी ऐसा मुझे मेरा जो कि एक overall picture देखने की पोशिश कर दा है लिगे से आपका analysis बहुत मेंदुपूर है और आप हमें समय देते हैं इसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया और तबाम दर्शुकों का भी बहुत-बहुत शुक्रिया आप हाथ से थन्यवाद